कि अलो स्वागत है तद्धित प्रकरण अपना चल रहा था तो तद्धित प्रकरण में आप लोगों को अब पता चल गया होगा कि क्या करना है और कैसे पढ़ना है इसी तरह से अब जो सेश सूत्र है उसके बारे में कुछ चर्चा करते हैं तो अगला सूत्र है तेन दिव्यती खानाती जयती जितम जैसा कि मैंने आपको बताया था कि तद्धित प्रत्य परस्च इसका अधिकार आता है तो सब जगह ये चीज़ आप जुड़ेंगे समर्थ पद की अनुवरित्ति आती है इसलिए समर्थ पद आ जाएगा और हमने कहा था कि जैशा भी सब्द हो जैसे किसी सूत्र में तस्य है तो अर्थ करेंगे सस्थंत तीन होगा तो अर्थ करेंगे तृतियान्त इस तरह से हमें स्वयम अर्थ निकालना है अब हम आज अधि जो प्रत्य विशेस बतायेगे हैं उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं तो पहला सुत्र है तेन दिव्यती, खनती, जयती और जितम तो इसमें तेन पद का अर्थ करेंगे त्रतियांत पद त्रतियांत पद कैसा होना चाहिए तो समर्थ ये अर्था आजाएगा तो समर्थ जो त्रतियांत पद है उससे हम क्या करेंगे इन इन अर्थों में दिव्यती अर्थ में, खनती अर्थ में, जयती अर्थ में और जितम अर्थ में ये अर्थ को बताने के लिए ये सारे शब्द दिये गए तो दिव्यती का अर्थ होता है खेलना गिभु कृड़ा खनती का आर्थ होता है खनु अवदारने करना जयती जीतना और जितम मने भी जीतना तो जितम जो है ये तो भूतकाल का प्रियोग है और बाकी जो प्रियोग है ये वर्तमान काल का प्रियोग है जयती इस तरह से तृतियांत जो पद होगा उस पद से जीतनी अर्थ में, खेलनी अर्थ में, खनन अर्थ में और जित अर्थ में हम ठक प्रत्य करेंगे तो तेन जो पद है यहां तृतियांत पद वो करण अर्थ में तृतिया है यहां तो करण अर्थ में तृतिया का मतलब होगा साधन तो जिस किसी भी साधन से हम खेलेंगे जिस किसी साधन से जीतेंगे उन अर्थों को बताने के लिए प्रतियांत समर्थ सुवंत पद से तधित प्रत्य ठक प्रत्य होका। जैसे प्रियोग दे रहा है अक्षेर दिव्यती खनती जयती जितो वा इती आक्षिक हो अपने को प्रियोग क्या वनाना है आक्षिक हो तो आक्षिक प्रियोग कैसे वनेगा तो यहां साधन है कौन अक्ष अक्ष से हम खेल रहे हैं तो अक्ष से खेलता है तो अक्ष से संबं जो खेल है उसको हम बोलेंगे आक्षिक तो अक्ष यहां त्रतियांत पद है अक्षई ही तो हम अक्ष भीशे इस अर्थ में दिभ्यती अर्थ में अलग-अलग हम बोल सकते हैं तो दिभ्यती अर्थ में हम अक्ष शब्द से ठक प्रत्य करेंगे तो अक्ष भीशे ठक वही लूप हो जाएगा अक्ष प्लस ठक बचा ठक का अनुवंद लूप हो के ठो बचता है और एक सुत्र है ठस्य कहा ये सुत्र क्या करता है ठो के जगापर में एक आदेश तो यहां अक्ष शब्द के बाद ठक प्रत्य करनी पर ठक के स्थान में एक आदेश हो जाएगा तो क्य के बाद उसका यस्यति चह से लोब होगा और ठक में चुकी ककार की इत्षण्या है इसलिए किती चह से आध्यत को बृद्धि कर देंगे तो प्रियोग बन जाएगा आक्षएक जाके मिलेगा आक्षिक आक्षिक से सू प्रत्य करेंगे रुत्विशर्ग वही क्रतधित समासा सिप्रात्षण्या सूरुत्विशर्गो करके बन जाएगा आक्षिक हा तो अक्षेर दिव्यति इती आक्षिक हा अक्षेर जयत इती आक्षिक हा अक्षेर खनत इती आक्षिक हा अक्षेर जितम इती आक्षिक हा तो हमको एक ये उदाहरन है किसी भी साधन से जो हम खेलेंगे, उन सभी वाचक सब्दों से ये ठक प्रत्य कर देगा, अवगतम तो इस तरह से आपको उदाहरन क्या ध्यान दखना आक्षी कहा, आक्षी कहा में प्रत्य क्या है, ठक प्रत्य है, किस अर्थ में है, दिव्यती, जयती, इत्यादी अर्थ में है, किस सूतर से है, त ध्यान के तेन पद जो है, ये पद का संबंध सभी के साथ होगा, मन haha स्भी त्रत्या जेयती के साथ, सभी वयर्बयति, सभी के साहतो नशीश त어지 करना है, अ इत्यादि अर्थ सब के साथ में करना है। अब इध्यान के हम ध्यान, अब यहाँ पर में ध्यान इसी तरह से देखो अगला सूत्र है धर्मम चरती तो यहाँ पर में चरती इस अर्थ में चरती का मतलब है चरता है आचरन करता है अनुश्चितपि अनुटिष्थतपि मने अनुश्चान करता है तो अब यहाँ धर्मम में कौन सी विवक्षी है दुतिया इसलिए अर्थ करेंगे दुतियान्त धर्मपद से दुतियान्त जो सुबंतपद है ऐसे समर्थ सुवंत पद से चरती इस अर्थ में ठक प्रत्य होता है तो सूत्र का क्या आर्थ करेंगे दुतियांतात समर्थात धर्म शब्दात दुतियांत समर्थ वाचक जो शब्द शब्द जो समर्थ शब्द उससे हम चरती अर्थ में ठक प्रत्य करेंगे अब ठक प्रतय करेंगे किससे तो दुतियांत्पद को ने यहां धर्म ने धर्म का जो आचरन करता है धर्म का जो अनुस्थान करता है तो इस अर्थ में धर्म सब्ध से ठक प्रतय करेंगे धर्म ठा ठकानमन लोप होके ठा फिर वही ठा के स्थार में एक इस्तित बनेगी धर्म प्लस एक मौमे अब भसण्या का लोप जा करके मिलेगा शब्द बन जाएगा आज इसको ब्रिदि करोगे किती चासे प्रयोग बनेगा धार्मिक धार्मिक क्रतादि सवासाश से प्रात्विजञ्या शूर्थ विशर हो करके प्रयोगन जागा धार्मिका हाँ धार्मिक का अर्थ क्या हुआ धर्म का आचरण करनी वाला अब यहाँ एक बारतिक दे रहा है अधर्मातचेति वकतव्यम जैसे धर्म शब्द से हम ठक प्रत्य करते हैं चरती अर्थ में अनुतिष्ठती अर्थ में उसी तरह से अधर्म शब्द से भी हम ठक प्रत्य करेंगे तो अधर्मम आचरती इस अर्थ में अधर्मम अनुतिष्ठती अधर्म का अनुष्ठान करता है अधर्म का आचरन करता है इस सब्द से अधर्म सब्द से करेंगे ठक ठक का क्या बुचेगा ठवई एक अधर्म एक धर्म में मोंके źज्ढया अकार कालोग किती चॉचप से आद्यच को भृद्य करोगे तो ओ जो है उसको भृद्य करेंगे आ, तो क्या बन जागा आधर्म आगे इक बनेगा आधर्मिक आधर्मिक शब्द बनेगा और आधर्मिक सबसे सू रुत्विशय करके बन जाएगा आधर्मिक हा यहाँ ध्यान लखना क्योंकि अभ्यास में लोकप प्रियोग में हम जो है बोल लेते हैं अधर्मिक है यह तो अधर्मिक जो है वो यहां पर में अधर्म शब्द से तो इसलिए आधियच को व्रिद्धी करेंगे और को तो आभनेगा तो यह प्रयोग है अधर्मिक जल्दबादी में हम क्या लिख देंगे अधर्मिक हा यह गलत हो जाएगा अधर्माचेति वक्तव्यम इस्वार्तिक से अधर्म शब्द से ठ अधर्मम आचरति इस अर्थ में ठक प्रत्या है कर लेंगे चलिए इसी तरह से यह अब सारे छोटे-छोटे सूत्रे केवल उदाहरन ध्यान में रखेगा और सूत्र जरूर ध्यान में रखेगा इसका अर्थ क्या है इसी तरह से देखो अब विशेस अर्थ में और सूत्र इस अर्थ में तो सब्तम्यंत शब्द है यहां सब्तमी अर्थ में प्रयोग है यहां इसलिए क्या करेंगे यहां विशेस अर्थ है शाधु तो तत्र साधु इस सूत्र से तत्र शाधू इस सूत्र से तत्र की अनुवृत्ति आती है और साधू अर्था आजाता है इसलिए शब्तम्यंत पदका गरन करके करेंगे सभायाम साधू जो सभा में अच्छा रहे, सभा के अनुपूल रहे, सभा में बैठने युग रहे उसको बोलेंगे सभ्य, तो सभ्य किसको कहते हैं, तो उसका हम परिभाशा करेंगे तो कहेंगे सभायाम साधू इती सभ्या, तो यहां क्या करेंगे सूत्र कहता है सभायाम यह, सभा सब्तम्यंत जो समर्थ सुबंत पद है, उस ऐसे सभा सब्द से सादु अर्थ में यह प्रत्य हो जाएगा तो विग्रा क्या करेंगे सभायां सभा नी और सादु अर्थ में प्रत्य करेंगे यह फिर विवक्तिका लोप हो करके स्थिद्वनेगी सभा प्लस यह अब यह जो प्रत्य है यह यादी प्रत्य होने के कारण तद्धिते सो प्रयोंक्याण। सभ्ध यहां आदे अच्पो ब्रदय नहीं हो सकती क्योंकि न तो कित प्रत्या है इसलिए इस प्रकार के कोई अनवंद नहीं होने के खारण। सीधे शब्द मिलेगा सब्द क्या होनागा सभ्ध्यह तो सभा प्लस यह भसंग्या आकारका लोग जाकर के मिल जागा प्योकर गाँ सभ्ध्यह अब गतम अब इसी तरह से यह जो आपके सारे सूत्र शब्द है यह अलग अलग प्रकर्ण से छाटके दिया है इसलिए अलग- अर्थ में प्रत्यों का ज्ञान है कि नहीं तो ध्यान में रखना है कि वही साधू अर्थ में भी होता है इसके बाद में हमने देखा कि दिव्यति खनत इत्याद अर्थ में होता है चरती अर्थ में होता है लेकिन सभी में अलग-अलग पद से दिया तो त्रत्यांत पद भी तरत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यांत्यां यहां पृत्य का विधान करने जा रहें। तो उसी को कहता है तेन क्रीतम अर्था तेन अर्था तृत्यान्त सुवन्त साधनेन। तो तृतियांत जो समर्थपद होगा ऐसे समर्थपद से क्रीतम खरीदा इस चीज से ये खरीदा इस अर्थ को बताने के लिए यहां ठाइं प्रत्य होगा अब ठक रहे या ठाइं रहे रूप तो एक जैसा बनेगा लेकिन प्रत्य ध्यान में इसलिए रखना है कि जल्दबाजी में हम समझते हैं कि ठक करे या ठाइं करे रूप तो एक ही बनेगा रूप तो बनेगा लेकिन परिक्षक ये ध्यान में रखता है कि उचित प्रत्य का ज्यान है कि नहीं इसको इसलिए कहां ठाइं है कहां ठक है इसका अभ्यास थोड़ा होना चाहिए अभगतम तो यहां पेल क्रीतम इस अर्थ में हम ठए प्रत्य करेंगे उदाहरन दे रहा है सब्तत्या क्रीतम इति साप्ततिकम तो सप्तति शब्द है सप्तती मने सतर सतर रूपे में खरीदा मालो तो किसी चीज को 70 रुपे में खरीदा, यहाँ सब्तती ही जो है यह क्या साधन है, इस साधन के द्वारा कोई चीज जो खरीदी गई रहेगी, उस चीज को हम बोलेंगे साप्ततिक, तो सब्तती शब्द है, तो सब्तती शब्द ध्यानक यह, विंग्षती आनवते हैं, सभी एकवचन में हमेशा प्रयोग होता है, तो इसलिए विंग्षती शब्द कैसा होना हो, सब्तती शब्द कैसा है, यहाँ कैसा होना चाहिए, तो तेन के द्वारा कहा त्रतियान्त, इसलिए त्रतियान्त जो सब्तती शब्द है, इस से खरीदी हुई कोई चीज इस अर् करीटम इसर्थ समर्ट इसमें सब्तती आगे को सप्कूं अब कर देंगे यव्यक को करहंगे सब्त poko तो सब्तती का बने लेगी साप्तिविश्या करेंगे क्रते सवा शाहस्थ से शूकरुत विश्र करके बन जाएगा सापतिकरुस प्रस्थ्थे को делать लुड़सेश्थे क्रिठाव्न तो प्रस्थ ने करिए तो प्रस्थ से खरीदा, तो प्रस्थ का मतलब क्या हुआ? प्रस्थ का मतलब हुआ प्रस्थ भर अनाज से खरीदा, मने पाथ किलो अनाज दे करके कोई चीज जो खरीदी गई, तो प्रस्थ परिमान से युक्त जो अनाज है उससे खरीदा, तो आप लोग देखे होगे, गा गाउं में क्या होता है गाउं में पैसे लोगों के पास रहते नहीं किसान के पास तो गाउं में जो सब्जी बेचने के लिए आती है या आता है तो गाउं में क्या करती है मेलाएं पैसे नहीं है तो अनाज दे करके और उससे सब्जी आधी ले लेते हैं तो प्रस्थवर अन प्रास्थिक ये सबजी है, मने प्रस्थ भर अना से खरीदी गई चीजह तिरफ है, यहां प्रत्यांत्पद को नोग सब्स्थेल, मुल सब्सकॉन नोग सब्सकुद को नोग सब्सकॉद, फिर खरीद अर्थ में क्रीट अर्थ में क्या करेंगे, थैं, इस त्य दिवनेगी प प्रस्त प्लस ठाएं, ठाएं का अनबंद लोप होके ठाव, वही एक सारी बज़न्या अकार का लोप आद्येच को ब्रिदि करके बन जाएगा प्रास्थिक, तो आपको परिक्षा में ध्यान लखना है, कि यहां प्रास्थिक हमें पूछ देगा कि किस अर्थ में यहां प्रत प्रत्या है, तो आपको बताना प्रेगा कि यहां क्रीत अर्थ में, खरिदने अर्थ में प्रत्या है, और ठाएं प्रत्या है, और सुत्र सामने ध्यान लखे तेन क्रीतम, अब गतम, इसी तरह से अब आगे हम विशेश प्रत्या का विधान कर रहे हैं, और वो प्रत्या है वती प्रत्य, वती प्रत्य संस्क्रत में अधिकतर हम प्रयोग करते हैं साद्रिश अर्थ को बताने के लिए, तो कहां पर में हम वती प्रत्य करेंगे, उसको बताने के लिए सूतर है, तेन तुल्यम क्रिया चेद वती, तो तेन का मतलब क्या हो गया, फिर वही तरत्यांत वो क्या है सहके योग में तो जहां तुलना की जाती है सद्रिस्टा बताई जाती है उसमें तृतियांत जो पद रहे हुई उस पद के साथ में यदी किसी की तुलना होती हो यदी किसी का साद्रिश्य अर्थवताना हो उस साद्रिश अर्थ बताने के लिए वतिप्रत्य का प्रियोग होता है वतिप्रत्य तदित्प्रत्य होता है इसी बात को हम सूत्र के अर्थ की द्रिश्च से बोलेंगे तो क्या कहेंगे तृतियांतात तुल्यम अर्थे तृतियांत पद से तुल्य अर्थ में वतिप्रत अब यह जो तुलना करोगे सादुर्श बताओगे तो सादुर्श यहाँ विशेश चीज में ही बोडर करना चाहते हैं तक कहते हैं यसायत तुल्यम साथ क्रियाचेद इती क्रिया चेद वति यदि क्रिया के साथ तुल्ना कर रहे हो यदि किसी की क्रिया के साथ कारे के साथ तुल्ना कर रहे हैं कि इसका कारे इसके जैसा है इस अर्थ को बताने के लिए क्रिया की यदि तुल्ना की जाए तो क्रिया के तुल्ना अर्थ में ही वति प्रत्य होगा अब गतम तो जैसे उदाहरन के तौर बे देखो कहते हैं ब्राम्हनेन तुल्यम ब्राम्हन वत तो ब्राम्हनेन तुल्यम ब्राम्हन वत यहां ब्राम्हन के जैसा जो होगा उसे कहेंगे ब्राम्हन की तरह अब ब्राम्हन की तरह तो यहां इतने वाक्य से क्रिया अर्थ है य क्रिया की समानता बता रहे ये अर्थ नहीं बोध हो रहा है इसलिए यहां क्रिया का अर्थ है ये बताने के लिए कोई क्रिया वाचक पद देना पड़ेगा इसलिए उदाहरण में क्या लिखता है अधीते क्या है क्रिया तो ब्राम्हन जैसे अध्यन करता है नित्य क्रमिक पारायन संद्योपासनादी के बाद जैसे नित्य क्रम से अध्यन करता है शास्त्र का इसी तरह से अध्यन कर रहा है तो ऐसे अध्यन करने की क्रिया की समानता को देख करके हम बोलेंगे ब्राम्हन व अर्थ में क्रिया साध्रिष्य है क्रिया के तुल्य अर्थ रफ्रत्य वति का से च्मचेगा वत इसी अब गया राह्मम वतिक गया आंध ये अधिया ब्रद्धि का क्रम्मत नहीं है है अलंग जा व्यो दिरगात सुते से प्रत्तम हल से सूका लोप हो जाएगा तो ब्रामन अबत बन जाएगा। अब गतम कहते हैं इसमें आपने ये चीजे क्यों कहीं कि क्रिया की जदी समानता हो तभी वती प्रत्य होगा। तो चाहे कहीं गुण की समानता बता रहे हो किसी का गुण किसी से मिलता हो तो गुण की समानता बताने पर भी वती प्रत्य होने लगता जो नहीं होता है। तो वहां केवल वाक्य बनता है जैसे ब्राह्मने पुत्रेन तुल्यास थूला, पुत्र के तरह जो अधन मोटा है, तो मोटा पा क्या है गुण है, तो यहाँ पर में तुलना की जारी है गुण से, तो गुण के तुल्ला के करने पर, गुण के साथ साधरुशosa दिखाने पर कभी भी वति प्रत्य नहीं होता यदि सूत्र में हम क्रिया का ग्रहन नहीं करते तो क्रिया की समानता होने पर ही क्रिया के तुल्ना अर्थ में ही प्रत्वति प्रत्य हो ये अर्थ तो होता नहीं तो गुण में जहां समानता होती ऐसे जगा भी वति प्रत्य होने लगता जो गलत प्रियोग बनता, तो वह गलत प्रियोग नवने ब्राह्मनेन या पुत्रेन तुल्यस थूलः इत्यादी प्रियोग में वति प्रत्य जिस से नहीं होता है जिसकारण अथेह हमको सूत्र में क्रियागरहन करना पड़ा अव Jewtam इस तरह से हमको यहाँ कि क्रिया की जहां कहीं समानता वताई जाती हो वहां संस्क्रत में वतिप प्रत्य होता अब अब आपके सिलेवस में थोड़ा सा कुछ उल्टा जो पहले का सूत्र है वो बाद में रख दिया गया जो बाद का सूत्र है वो पहले रख दिया गया इसलिए अपने को इसके बाद जो क्रम से फुस्तक के क्रम में जो प्रकरण है उस प्रकरण के आधार पर अगला जो सूत्र है उसको अपन देखें तो वो सूत्र है तस्य भावस्त्वत्तलव। उसमें रहने वाला एक धर्म विशेश तो किसी भी सश्चंत पद से उस पद में रहने वाला जो धर्म विशेश सत्ता उसको वताने के लिए संस्कृत में तुव और तल प्रत्य होता है। भावह नाम धर्म विशेश तो तद वृत्ती जो धर्म है तो शस्चंत पद में रहने वाला जो धर्म है उस धर्म को वताने के लिए तो और तल प्रत्य होता है। अब इसको ध्यान रखिये परिक्षावे प्रस्न पूछ देगा कि भाव किसे कहते हैं तो भाव की परिभाशा जो किताब में दी गई है उस रूप में परिभाशा भी याद रखें। तो परिभाशा के रूप में कहते हैं प्रकृती जन्य बोधे प्रकारव भावह प्रकृती किसे कहेंगे जिससे हम प्रत्य करने जा रहे है वो क्या है प्रकृती और उस प्रकृति से होने वाला जो ज्ञान है वही ज्ञान अर्थात प्रकृति में रहने वाला जो धर्म है वही प्रकार में विशेशन वह विशेशन ही भाव लिया जाता है जैसे उदान के तोर पर मनुष्य है तो मनुष्य में जो रहने वाला जो धर्म है अब गतम वह ध धर्म क्या है मनुष्यत्व जो हम बोलते हैं तो मनुष्य प्रकृति है उसे प्रकृति में रहने वाला जो धर्म है क्या मनुष्यत्व प्रकारक अयम मनुष्यह इत्याकारग्या मनुष्यत्व से युक्त यहां मनुष्य तो यहां मनुष्यत्व क्या है प्रकार और मनुष् सम्झेगे ने तो विशेशन के रूप में जो अर्थ है जो अर्थ ज्यान होता है वही भाव है और उसी भाव को वताने के लिए तो और तल प्रत्य होता है तो हमको लक्षन क्या बोना पड़ेगा प्रकृते जन्य बोधे प्रकारह भाव अवगतम जैसे पुदाहरंदेरा ग गोर भागो गोत्वम गो का जो भाव है गो में रहने वाला जो विशेशन है प्रकारह ने विशेशन तो गो में एक विशेशन रूप में रह रहा है धर्म विशेश वो क्या है गोत्व तो उसी को हम बोलेंगे गोत्वम तो गो में रहने वाले धर्म को बताने के लिए त् इसलिए प्रात्य संग्या करके सू करके हम बोल देंगे गोत्वम और जब तल प्रत्या करेंगे तो तल प्रत्यांत शब्द हमें सा इसलिंग में प्रयोग होता है इसलिए गो शब्द से तल प्रत्यांत जब करेंगे तो गोत्व बनेगा अजाद तस्ट्यांत से चाप करोग पसुता हैं तो, यह तो श़ाइँ, है सौर्टर, पसुत्वम, ए दूनों एक ही चीज़ सब जगह पर में जो प्रत्य हो रहा है त्सक्राइँ, तोो, किस अर्थ में यह प्रकार अर्थ में भाव अर्थ में विशेशनवाची अर्थ को बताने के लिए तो और तल प्रत्य होता अब गितम इसी प्रकृत जन्य बोधे प्रकार ओभावह यह जो हमने भावका लक्षन किया उसी को समझा रहे हैं आपके इसी उदाहरन के यसमात जैसे यसमात गवादी शब्दात तलव करिये थे रथा जिस गो शब्द से हम तो और तल प्रत्य कर र प्रकृति और उसी प्रकृति से जन्य उत्पन जो ज्ञान है क्या ज्ञान हुआ गोत्व प्रकारक गोविशेश्यक मने जिसमें रहने वाला गोत्व विशेशन है और गोविशेश्य है इस प्रकार गोत्व प्रकारक गोविशेश्यक यह जो ज्ञान है इस ज्ञान में जो मैं विशेशन है वो क्या है गोत्वादी वही क्या है भाव प्रत्य का अर्थ अवगतम इस तरह से जिस किसी में भी रहने वाला धर्म को वताएंगे उस धर्म का वताने के लिए तो और तलप्रत्य होता है अब गदम इसी तरह से अब अगला सूत्र दे रहा है कि गुनवचन ब्राम्हना दिभ्या करमणीचा गुनवचन ब्राम्हना दिभ्या करमणीचा त्या लगना हम एक प्रत्य पढ़ेंगे जिस प्रत्य को कहते हैं आगे जैसे हमने कहा भाव अर्थ में गुन भाव धर्म को बताने के लिए यहां भी क्या धर्म विशेश उस धर्म विशेश को बताने के लिए हमने अभी त्वा और तल प्रत्य कहा था इसी तरह से यदी कोई गुनवाचक शब्द है तो गुनवाचक जो शब्द होगा इस शब्द से और ब्राम्वन आदि जो शब्द है इस सब्द से उसमें रहने वाला जो भाव मने धर्म विशेश विशेशन और कर्म मने क्रिया तो भाव और क्रिया को बताने के लिए क्या होगा श्यय प्रत्य होता है अब गतम ये श्यय प्रत्य का उदारण है तो गुलवचन ब्राम्मना दिभ्यह कर्म नीचा तो सूत्र में क्या खा कर्म अर्थ में और चो से क्या आर्थ करेंगे भाव अर्थ में तो गुलवाची सब क्रिया के रूप में एक कर्म, एक कारे के रूप में, क्योंकि इस dönem में लोग समझते नहीं नहीं हैं, ब्रांत हो करके एक ही कह देते हैं कि एक ही तो चीज है क्रिया कहलो कर्म कहलो एक ही चीज है नहीं अपने शास्त्र में क्रिया और कर्म में अंतर है क्रिया और कर्म में सास्त्रिय द्रिष्ट से अलग-अलग रूप में इसे समझाया गया है समझवारे बार, तो ध्यान रखना है, शरीर मात्र, सरीरायास मात्रम साध्यम सवचादि क्रिया, शरीर के द्वारा जो की जाने वाले कारी हैं, उसको हम क्रिया बोलते हैं, जैसे सरीर को स्वच्छ रखना, तो सरीर के द्वारा की जाने वाली जो क्रिया है, जो कारी है, उसक हम क्रिया बोलते हैं और शास्त्र के द्वारा जो विहित कारी है उसको हम कारी बोलेंगे शास्त्र के द्वारा विहित जो क्रिया जिसको हम अभी एक सबान सब्द में बोल रहे हैं तो शरीर में होने वाली जो क्रिया है शरीर के द्वारा जो की जाने वाली क्रिया है वह तो क या सब्द के द्वारा विभार होता है और शास्त्र ने जिस क्रिया को विधान करने के लिए कहा है वह जो है कारे के नाम से होता है इत्यने और भेदा ये दोनों में भेदा है अब गतम तो जैसे ध्यानक ना कि शास्त्र ने कहा कि वे यागादी कर्म कीजे तो शास्त्र के द शरीर के द्वारा किया जाने वाला है क्रिया और कार्य दोनों में अंत आंतर है कार्यम शास्त्र वहीत्यम जद्ध्भमकी तक कार्यम और इस नाक जन्य यद्भकी सिझाकर आह वह व इसें द शवुचादिक क्रिया ली तो जड में रहने वाला जो धर्म जडत्व उस जडत्व धर्म को बताने के लिए या जड मुर्ख ब्यक्ति के द्वारा किया जो कारी होगा उस कर्म को बताने के लिए हम शेय प्रत्य कर देंगे तो जडस्य भाव कर्म भा इस अर्थ में सश्चंत पद हो गया जडस्य जड नस और भाव अर्थ में श्याई प्रत्य करेंगे श्याई का सेश्व चेगा यह अब गतम अब श्याई में यकार की इत्षण्या है तो ध्यान रखना आदियच को ब्रत्दी होगी तो जड प्लस यहें सेखान बंद लोप होके क्या उचेगा यह इस्तित्वनी जड प्लस यह यादि प्रत्य होने के कारण भसंग्या हो जाएगी भसंग्या होने से अकार का लोप हो जाएगा और जड ड हलंत हो करके यह से मिलेगा और आदियच को ब्रत्दी कर देंगे तो जाद्य मुल देगा जाद्यम से प्रत्यां सब्दमेशान पंट भसंग्लिंग में होता है इसले तुम लोग नीज सतक करने पड़े होगे जाद्यब्यायागी सिणचरेपां जτα जाध्य कहलो जणता कहलो, एक ही बाद है, तो जाध्य जो धर्म है, जड़ता से युक्तिया, घर्म से युक्ति-जड़ में रहने वाला जो धर्म विशेश, उसी को बोलते है जाध्य, अब गतम, जाध्यम धियाहा हरती, वह जो मुर्खता पूर्ण जो भुर्धि है उसको घरन करलेती है। इसाल बिद्या, ग््यान, ग्यान जो है ज़णता को खत्म कर देती है। तो इसी तरह से मालनो, मूधस्यभाव कर्मई धा मुध्यम, मूध्मने मुर्खता, तो मूढ का जो भाव होगा उसे क्या वो लेंगे मौध्य इसी तरह से ब्रामनस्य भाव कर्मबा ब्रामन्यम तो ब्रामन का जो कर्म और भाव होगा उसे भी क्या वोने ब्रामन इसी को ध्यान में रखना कि कवे कर्मबा भाव काब्यम ये बनता है तो वहां हलांकि सुत्र अ आई है न्यानगना कबिर भावा काभ्यम अभगतम तो किसी गुणोबचन अर्थ में हम प्रयोग कर लेते हैं ब्रामनादि गन में पढ़े होने के कारण तो काभ्यम प्रयोग बन जाता है अभगतम तो इस तरह से हमने क्या देखा कि जहां जहां अलग-अलग शब्द आता है उस अलग-अलग अर्थ में शब्द से हम प्रत्य का विधान करते हैं अब गतम समझवारी बात किसी तरह से देखो अगला सूत्र है तदस्य संजातम तारका दिभ्या इतच अब हम इतच प्रत्य पढ़ने जा रहे हैं और ये प्रयोग कई वार पूछ देता है तदस्य संजातम तो संजातम ने होना वहां यह हो गया और तद पद यहां प्रत्मांत है तो तद अस्य वहां यहां हुआ यहां उत्पन हुआ समझेगे ने तो जो चीज उत्पन होगी उससे युक्त उस चीज को हम बोद करेंगे तो उसी को कहते हैं तद अस्य संजातम वहां इसमें हो गया या इसका हो गया इस अर्थ में तारका दिभ्या तारकादी सब्द से इतच प्रत्य होगा तो तारकादी गिनादिया है तो तारकादी गन में जो पढ़े गए शब्द है उसी से हम इतच प्रत्य करेंगे और इस सूत्र का उदारन परिक्षा में पूस्ता रहता है ध्यानक ना, तो जैसे तो तद में कौन सी विवक्त होगी प्रथमा, अर्थ क्या करेंगे प्रथमांत जो पद, और क्या कैसा प्रथमांत पद, तो संजा तहा इस अर्थ विशेश से युक्त, तारका दिभ्या, ता तारक कहते हैं, तारको, आकास में जो तारे होते हैं, उसको तारक बोलते हैं, तो तारकाह संजाता अस्य तारकितम नभा, ये आकास कैसे हैं, जिसमें तारे जो हैं व्याप्त हो गए हैं, तारे निकल गए हैं, तो तारे निकले हुए आकास को तारकितम नभा कहेंगे, तो तारक हा ये सब्द है संजाता हा अस्या के सर्थ में क्या प्रत्या करोगे इतच प्रत्या तो शब्द कौन है तारक तारक सब्द से प्रत्या करेंगे इतच इतच का क्या उचेगा इतच इस्थित बनेई तारक प्लस इतच अब इतच में चुकि हरस्व वह स्वरवर्न है इसलिए यादी अजादी प्रत्य परे रहने के कारण पूर्व की भसंग्या हो जाएगी तो तारक के कव में जो अ है उसका भसंग्या और यस्यतिचा से लोप हो जाएगा शब्द बन जाएगा तारक प्लस इतच का बचाईत इस तित क्यावनी तारकीत शब्द हो गया तारकित अब आगे जो विशेष्य है जिसके लिए बता रहा है वो कौन है नव तो नव- शब्द नपूंसक में नवह इसलिए इसका विशेषन नपूंसक में करेंगे सूल आ करक और कह persistence अम गरेंगे तो तारकितम नवह अब करिattinit my में भी क्या इतच प्रत है तो कोई चीज रहे किसी अर्थ को तो बताना किया वो चीज इसमें है वो चीज उत्पन हुई है इसमें तो पंडित किसे कहते है पंडा संजाता पंडा संजाता अस्या मनें पंडा हो गई है पंडा उत्पन हो गई है इसमें पंडा जिसमें उत्प उसे बोलेंगे पंडित, पंडा जिसमें उत्पन है, पंडा क्या चीज़ है भी, पंडा कहते है शद असद विवेकनी बुद्धी पंडा, उस बुद्धी को हम पंडा बोलते हैं, जो सही और गलत का विचार करें, इदमित्थम ये गलत है, ये सही है, इस प्रकार का जो प्रेकत ज्ञान जिसको हो चुका है, ऐसे ब्रक्ति को बोलेंगे हम पंडित, समझेगे ने, तो सद असद विवेकनी बुद्धी पंडा, ये पंडा का ज्यानग ना, आजकल जो अर्थ है, रूड हो गया है, पंडित में, पुजा पाथ वाले में, ये अर्थ नहीं है, बस असा जो ज्ञानवान विवेकी जो पुरुष है, उसी को पंडित बोला जाता है, तो इसलिए, सद असद विवेकनी बुद्धी पंडा, असा, पंडा, संजाता, अस्या, वो पंडा उत्पन हो गई है, इसमें, इस अर्थ में, पंडा सब्द से इतच प्रत्य करेंगे, फि सुरृ होने के कारण, अच होने के कारण, भसन्या, आकार का लोब करेंगे, तो पंडा, प्लस, इत, जाके मिल जाएगा, पंडित, सूल आओगे, सूरुत भिशरकरोंगे, का बन जाओगा, पंडित हा, समगे न, इसी तरह से लज्जा, अस्या, संजाता, इती, लज्जित ह लज्जा जिसमें उत्पन हो गई है ऐसे वक्तिकों कहेंगे लज्जित, त्रिशा प्यास जिसको लग चुकी है ऐसे वक्तिकों कहेंगे त्रिशित, पुस्प जिसमें हो गया है, फूल जिसमें हो गया है उसे कहेंगे पुस्पित, पल्लव जिसमें हो गया उसे कहेंगे पल् पुलक जिसमें प्रसनता जिसमें हो गया उसे कहेंगे पुलकित रोमान्च जिसमें हो गया उसे कहेंगे रोमान्च तो ये सारे के सारे जो शब्द हैं लज्जितहा, क्रिशितहा, कुस्पितहा, फलितहा, पुलकितहा, रोमान्च तहा ये सारे के सारे शब्द इतच प्रत्य इस तरह से हम इतच प्रत्य को ध्यान में रख करके यह कहेंगे कि संजात हा मने उत्पन हो गई है इस अर्थ में संजात अर्थ में उत्पन होने अर्थ में प्रत्वांत वाचक समर्थपद से इसी तरह अव दूसरा प्रत्य हम पढ़ने जारे है जिसको कहते है मतुप प्रत्य कहा होता है तो वही अब उसी तरह से अर्थ चलढ़ा है तद अस्य अस्ति अस्मिन इति मतुप तद अस्यास तस्मिन इति मतुप तद मने वही कोई भी प्रथमांत जो चीज है इसमें या इसके पास तो कोई चीज इसके पास या इसमें इस अर्थ को बताने के लिए प्रथमांत जो पद होगा ऐसे प्रथमांत स तो तत्व मनिए प्रधमांत्पात्व प्धत्व से हमको क्या करना है बतुप्रत्या है वह चीज है जिसमे या जिसके पास इस अर्ट को बताने के लिए इसी को कहेंगे संग्षेफ में तदस्यया अस्मिन। अस्य अस्मिन इत्यर्थ है इसका या इसके पास और इसमें जैसे धन है जिसके पास इस अर्थ में गुण है जिसके पास लक्ष्मी है जिसके पास जिसमें इस अर्थ को बताने के लिए हम बतुप्रत्य करेंगे उसी को कहते है तदस्ती अस्य अस्मिन इत्यर्थ है वह चीज है इसके पास, या इस में इस अर्थ में प्रतमांत समर्थपद से, अर्थात, प्रतमांत समर्थपद क्या हुआ, सत्ता, क्रिया, भूत, जो चीज है उसको बताने के लिए हम मतुप प्रत्य करेंगे, और मतुप का सेश क्या वचेगा मत तो जैसे देखो गावह अस्य अस्ति अस्मिनिती गाई है जिसके पास इस अर्थ को बताने के लिए बोलेंगे तो क्या वनेगा गो मान तो गो शब्द है प्रत्मान पर इससे हम मतुप प्रत्य कर देंगे तो क्या वनेगा मतुप गो मतुप मतुप का से इस वचेगा मत इ रात्पदिक स्ञ्या करेंगे सू करेंगे प्रत्मा के एक वचन में क्या बन जाएगा गोमान तो गोमान गोमंतव गोमंतः अब इसी तरह से कोई भी प्रयोग है जरा ध्यान दीजे हम कहते है धनम अस्ति इती अस्मिन इती धनवान गुनम अस्ति अस्मिन इती गुनवान र अब यहाँ जो एक विशेष जो भातवपूर्ण सूत्र है वो आपको समझना है कि आपने अभी क्या बना दिया वो है जिसके पास गो मान और धन है जिसके पास उसके लिए क्या बन गया धनवान तो एक जगा मान आपने बोला एक जगा बान वोलवान बोला तो कहां पर में ये मौ में बदलेगा, ये नियम आज के छात्रों को इस पस्त नहीं रहता है, तो इसलिए इसको बताने के लिए आपके सिलेवस में अगला सूत्र दिया, जो अच्छी तरह ध्यान दिजिए, सूत्र है मा दुपधायाह मतोर वो अवयवाद इभ्या, ये सूत्र याद रखना, अब इस सूत्र में मात अलग है और उपधायाह अलग है, और मूल सूत्र का अर्थ है मतो वह, मनें मतुप के मौ को वो होता है, तो मतुप का जो अवयव मौ, उस मौ के स्थान पर वो होगा, कब होगा, उसको बताने के लिए दिया मात उपधाया, अब इस सूत्र को संक्षेप में, जिससे तुमको समझ में आ जाए, वो चीज समझो, यद्यपी सूत्र का अर्थ करना थोड़ा कठिन है, लेकिन तुम लोग जिस चीज को समझ सको, उस तरीके से केवल समझो, इसमें दो चीज है, मात और अत, अधुपधाया, तो मात एक सौतंतरपद है, और अधुपधाया का मतलब है, अकार है उपधा में जिसके, तो इस सूत्र में मात में पंचवी भीवक्ती है तो पंचवी भीवक्ती जो है और ये विशेशन है शब्द का किसी लिए विशेशन होने से अर्थ क्या होना चाहिए मकारांत है समझे है रवार और अर्थ का अर्थ होना चाहिए अदुपध मने उपधा में ओ है जिसके लेकिन इस सूत्र का मूल अर्थ समझना की मात का मतलब दो अर्थ करता है अपने को एक जिस सब्द के अंतम में मौ होगा ऐसे मकारांत सब्द से परे जो मतुप होगा उस मतुप के मौ के स्थान में वह होगा और एक उपधा में जो मौ होगा ऐसे उपधा वाले मकार के स्थान पर भी मकार वाले शब्द से परे भी मौ के स्थान में वह आदेश होगा अब गतम, तो ध्यान क्या रखना है, किस परकार के सब्दों में, कि जहां अंत में मौ हो, ऐसे मकारांत सब्द के बाद जो मतुप होगा, उस मतुप के मौ के स्थान पर वह हो जाएगा दूसरी बात, यदी मकार उपधा में है, उपधा किसे कहते हैं, अंतिम से पूर वरल को, यदी उपधा में मौ है, तो उसको भी हो जाएगा इसी तरह से अर्थ करना है हमको ओ के लिए भी, अर्थात अकारांत जो शब्द होगा, वहाँ उसके बाद भी मतुप के मौ को वह करेंगे और यदी उपधा में ओ है, तब भी हम ऐसे अकार उपधा वाले पद से भी परे मतुप के मौ को वह कर देंगे ये मूल सिद्धांत या, इसके अत्रिक्त जहां कहीं भी रेगा, वो हलाकि एक सुत्र और आएगा जयहा, कि जयह प्रत्यार का वर्ण जिसके अंत में होगा, उसके बाद भी मतुप को मौ होता है तो एक जयह सुत्र जयह प्रत्यार से परे मौ के स्थान में वह करता है, और पधान सुत्र ये है, मादुगधाया मतुरगो अवयवा दिभ्याह, ये सुत्र कहता है कि मकारांत और मदुपध, मकारो पध, शब्द के परे मतुप को मौ हो, वह हो, और इसी तरह से अकारांत और अकारो उपधन, इस दोनों प्रकार के शव्द से परे, मतुब के स्थान में मह होता है, जैसे उटाहर, देखो, हम प्रयोग बनाते हैं, किम वान, क्या, तो किम अस्य-स्तिति, क्या है इसके पास, यह जब किसी को बोलेंगे, तो किम अस्ति अस्या क्या है इसके पाक इसमें सब्द कौन है किम किम सब्द क्या है मकारांत तो मकारांत होने के बाद किम सब्द से जब मतुप प्रत्य करेंगे तो मतुप का क्या से स्वचेगा मौ अब मकारांत होने के कारण मौ के स्थान में वह आदेश कर देंगे तो क्य वन गया किमवत और मों को अनुष्वार कर देंगे किया प्राव बन जाए किमवत और किमवत सब्द के प्रत्मा के एक वचन में किमवान क्योंकि वत जहां भी लगेगा मतुप्रत्य उगित होने के कारण उगित नुम जो होगा उत्ता से पहले और प्रत्मा के कचन में सूल आओगे तो किमवनतस सुकास अब यहां क्या होगा कि हलंग्यावल त्रीर आशी सूल से सूल अवल जाता है और प्रियोग्या वन गया अत्वसंतस से चाध अअतों से दिर्ग तो दिर्ग हो गया अत होने की कारण, तो दिर्ग हो गया तो प्रयोग क्यान गया किमवान, तो किमवान में मकारांत सब्ध से परे मतुप के अस्थान में वह हुआ है ये उसका उदाहरन है, इसी तरह से हमने क्या ख़ा, मौ यदी उपधा में हो जहाँ, वहां भी होता है, ज क्योंकि अंतिम से पुरुवर्ण मौ है उबदा हो गया तो इसे लक्षमी शब्द से भी जब मतुप प्रत्य करेंगे तो मतुप के साम में मौ जो रहेगा उस मौ को वहादेश हो जाएगा तो प्रयोग बन जाएगा लक्षमी वान अब गतम इसी तरह से अब अकारांत जिसक मतुप के जगापर में भी मा वह कर देंगा यससवत और यससवत क का प्रियो क्या वनद गाएगा यससववान अब ध्यानक न अदुपदाया में जो ओ है, इस ओ से आका भी ग्रहन करते हैं, तो जैसे अकारन्त Anda की बाद में मौकोवववव हो जाएगा, उसी तरह से आकारन्त से भी परे मौकोववववव हो जाएगा, तो इस तरह से यहाँ हम इसको जैसे मेधा अस्या, यती मेधावा इस तरह से आपने बहुत सारे सूत्रों को देखा इस तरह से हमें सूत्र उसका उदाहरन और उसमें प्रत्य ये तीन चीजे जो इसको ध्याम में रखे इसी तरह से और जो अवसेश सूत्र बच गया है उसकी चर्चा फिर कल करेंगे इसी के साथ हम आप सबसे विदा लेते है और उमीद करते हैं कि आप लोग जितनी मेहनत मुझे करवा रहे हो, उतनी ही आधार पर आप लोग तैयारी कर रहे होंगे, या करेंगे, नहीं तो ये बड़ी नाइंसाफी होगी, कि अनावस्यक फिर मैं आप नोगों के लिए इतनी मेहनत क्यों करूं, सभी लोग अपने उने और आगे बढ़ाते रहें इसको ताकि हमारी मेनत दूर तक छात्रों के पास में पहुचे तो समझेंगे कि ये भी कार ये कम से कम ने किया कि अधिक से अधिक छात्रों को संस्क्रत बताया पढ़ाया उस चगा कुछ लाब मिला इस तरीके से ध्यान में रखते हुए आप इसको आगे भी बढ़ाये यूटूब को ताकि यूटूब जिससे अधिक सधिक छात्र इससे लाभार निक्थ हो सके चलिए धन्यवाद इसे विसाथ बिराम लेता हूँ